तो कैसा लगा फर्स्ट रैंक लाकर दो करोड़ रुपए जीतने पर? जी हां, कल हमारी FCG फैमिली ने सबको पछाड़ते हुए मेगा लीग में फर्स्ट रैंक लाकर दो करोड़ रुपए जीते हैं। क्यों जीते हैं, कैसे जीते हैं और आज आप कैसे जीत सकते हो, यही सब कुछ मैं आपसे वीडियो में डिस्कस करूंगा। तो गाइस आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आपने भी दो करोड़ रुपए जीतने हैं, आपने भी लाखों रुपए का प्रॉफिट फैंटेसी में कमाना है, तो भाई आप भी पूरा वीडियो देख लो, आप भी जीत लोगे। और उम्मीद करता हूं सभी लोग जीतने के लिए आज सभी लोग पूरा वीडियो जरूर देखेंगे। तो गाइस कल अगर आप मेरा वीडियो जाकर अभी भी देखते हो तो आपको पता चल जाएगा जो कुछ मैंने वीडियो में बोला था पूरा का पूरा मैच वैसे गया है। और टॉस के बाद जब पिच रिपोर्ट आई तो पिच रिपोर्ट आते ही मैंने टेलीग्राम पर बोल दिया था कि देखो भाई पिच में टर्न है और स्पिनर्स को ले लो। हमने पीयूष चावला को लिया, बंदा तीन विकेट ले गया, जिसकी वजह से सारी की सारी लीग हमने क्लीन स्वीप कर ली। तो आज क्या होगा, आज पिच कैसी होगी, आज कौन रन बनाएगा, आज कौन विकेट निकालेगा, सब कुछ मैं एक्सप्लेन करूंगा इस वीडियो में। संजू सैमसन, संजू सैमसन का अगर आप वीडियो देखोगे ना पता चलेगा कि संजू सैमसन को लेना है नहीं लेना है। जॉस बटलर, आप वीडियो देखोगे आपको पता चलेगा कि जॉस बटलर को लेना है नहीं लेना है। ऋतुराज गायकवाड़, आप वीडियो देखोगे आपको पता चलेगा कि लेना है नहीं लेना है। मोइन अली, सबसे इंपॉर्टेंट चीज, क्या आज मोइन अली को फिर से कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं? वीडियो देख लो पता चल जाएगा। अश्विन, क्या आज अश्विन को ड्रॉप करना है टीम में रखना है? वीडियो देखो पता चल जाएगा। तो हर एक प्लेयर के बारे में आपको डिटेल में इंफॉर्मेशन दूंगा। अगर आपने पूरा वीडियो देख लिया तो फिर आपको कोई हरा नहीं सकता। सभी लोग जीतने के लिए आए तो उम्मीद करता हूं सभी लोग पूरा वीडियो जरूर देखेंगे। पूरा वीडियो देखना शुरू से आखिर तक, जहां वीडियो छोड़ा आपका लॉस हो गया। उम्मीद करता हूं लॉस के लिए तो नहीं आए होंगे। तो गाइस इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं, मेरी तरफ से उन भाइयों को बहुत सारी बधाई जिन्होंने इस वीडियो को सबसे पहले लाइक और कमेंट करके फ्री में पचास हजार रुपए जीत लिए। जी हां, वीडियो को सिर्फ लाइक और कमेंट करके पूरा वीडियो देखा है। अगर आप भी मेरे वीडियोस को सबसे पहले लाइक और कमेंट करके पूरा देखने पर पचास हजार रुपए जीतना चाहते हो तो भाई उसके लिए सिंपल सा फॉर्मूला है, बहुत आसान है। क्या फॉर्मूला है आप सुन लीजिए। नीचे आपको सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, जल्दी दबा दो, एकदम फ्री में सब्सक्राइब हो रहा है, कोई पैसा आपका लगता नहीं सब्सक्राइब करने पर। अब सब्सक्राइब करने का बेनिफिट ये होगा कि नेक्स्ट जब भी मैं वीडियो अपलोड करूंगा सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास जाएगा, और सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास जाएगा तो भाई सबसे पहले आप आओगे, वीडियो को लाइक करोगे, कमेंट करोगे और पैसे ले जाओगे। कितना आसान है। तो उम्मीद करता हूं सब्सक्राइब कर लिया होगा, नहीं कराए तो कर लो, क्योंकि फर्स्ट लाइक के साथ साथ यहां पर इस वीडियो में आपको रोजाना लाखों रुपए जीतने की ट्रिक्स भी बताता हूं। इतना सारा फायदा हो रहा है चैनल को सब्सक्राइब करने का, तो सोच के आ रहे हो सब्सक्राइब कर लो। और गाइस जिस तरीके से आप लोग विन कर रहे हो तो एक लाइक तो बनता है ना यार। जो लाइक का बटन है ना, आज सबने लाइक करना है, आपका कुछ खर्चा नहीं जाता लाइक करने में, जस्ट आपने एक क्लिक करना होता है। तो उम्मीद करता हूं लाइक भी कर दिया होगा, ठीक है। तो अब आते हैं मुद्दे पर। जो लोग मेरे साथ टेलीग्राम पे जुड़े हुए हैं ऑलरेडी देख चुके हैं किस तरीके से कल हमारी FCG फैमिली ने फर्स्ट रैंक लाकर दो करोड़ रुपए की विनिंग करी है। मैं आपको यहां भी दिखा देता हूं, आप ड्रीम इलेवन पर जाकर अभी भी देख सकते हो, जो कल फर्स्ट रैंक पे आया है, जिसने दो करोड़ रुपए विन करे, यही बंदा है, ठीक है। और टीम आप देख लो, पीयूष चावला को कैप्टन बनाया और वाइस कैप्टन रोहित शर्मा। तो अगर आपको भी इस तरीके से टीम बनानी है, आपको भी इस तरीके से मेगा लीग विन करनी है, तो भाई पूरा वीडियो देखते जाओ, किसी ना किसी दिन आपका भी नंबर आएगा और आप भी दो करोड़ जीत लोगे। लेकिन उसके लिए ना एक दिन में नहीं जीत पाओगे, रोजाना वीडियो देखना पड़ेगा और पूरा देखना पड़ेगा, ठीक है। तो अभी से सब्सक्राइब करके रखो और मॉर्निंग में सात बजे तैयार रहा करो पूरा वीडियो देखने के लिए। हाँ, लेकिन एक चीज याद रखना, मैं वीडियो में सब कुछ आपको एक्सप्लेन कर दूंगा, कैसी पिच होगी, कौन रन बनाएगा, कौन विकेट निकालेगा, लेकिन फाइनल टीम जिसके साथ हम करोड़ों विन कर रहे हैं, वो फाइनल टीम तो आपको भी पता है सिर्फ टॉस के बाद ही बन सकती है। और टॉस के बाद जो हमारी फाइनल टीम बनती है वो मैं यूट्यूब पर दे ही नहीं पाऊंगा। तो उसके लिए आपको एक काम करना पड़ेगा। क्या काम है? बहुत सिंपल है। देखो, ये हमारा टेलीग्राम चैनल है Fantasy Cricket Guru. क्या नाम है? Fantasy cricket guru. दस लाख सत्तर हजार लोगों ने ज्वाइन किया हुआ है। यहां पर मैं टॉस के बाद फाइनल टीम डालता हूं और यहां पर मैं फ्री गिवअवेज डालता हूं और यहां पर मैं विनिंग प्रूफ डालता हूं और वही फाइनल टीम डालता हूं यहां पर टॉस के बाद, जिसके साथ हम लाखों करोड़ों रोजाना विन कर रहे हैं, जैसे कल के मैच में हमने विन किया है। तो अगर आपको भी हमारी तरह विन करना है, हमारी तरह प्रॉफिट कमाना है, तो भाई इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ ये टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बहुत जरूरी है। Fantasy Cricket Guru भाई दस लाख सत्तर हजार लोगों ने ज्वाइन कर रखा है, जिनको रोजाना बेनिफिट हो रहा है, रोजाना लाखों कमा रहे हैं। तो इसको ज्वाइन करने का सिंपल तरीका है। क्या है सिंपल तरीका, सुन लो। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाओगे, कमेंट सेक्शन में जाओगे, दोनों जगह पर मैंने इस Fantasy cricket Guru Telegram channel का लिंक दे रखा है। अगर आपके फोन में टेलीग्राम है तो उस लिंक पे जाओ, लिंक पे क्लिक करो और ये टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो। अगर टेलीग्राम ऐप नहीं है तो पहले टेलीग्राम ऐप डाउनलोड कर लेना, ठीक है, उसके बाद लिंक से ज्वाइन कर लेना। अगर बाई चांस लिंक से ज्वाइन नहीं हो रहा तो भाई आप टेलीग्राम ऐप पर सर्च करना Fantasy Cricket Guru. क्या सर्च करना है? Fantasy Cricket Guru, आपको टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा और ज्वाइन कर लेना। दस लाख सत्तर हजार लोगों ने ज्वाइन किया हुआ है, ब्लू टिक वेरीफाइड चैनल है, यही ज्वाइन करना है। इसके अलावा कोई फेक वेक ज्वाइन मत कर लेना। जाओ यार ये ज्वाइन करो, ये जरूरी है, बाद में पूरा वीडियो देख लेना, वरना बाद में भूल जाओगे, फिर टेलीग्राम नहीं ज्वाइन कर पाओगे तो विन नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं ज्वाइन कर लिया होगा, नहीं कराए तो अभी डिस्क्रिप्शन में जाओ, कमेंट सेक्शन में जाओ और ज्वाइन कर लो। अब गाइस आगे हम बात कर लेते हैं फ्री गिवअवे के बारे में। देखो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके पास पैसे नहीं होते खेलने के लिए, बट उनको एक शौक होता है खेलने का और उनको जरूरत होती है पैसे कमाने की, तो उनके लिए सबसे आसान तरीका है आप Vision11 ऐप डाउनलोड करो और Vision11 पर रोजाना फ्री गिवअवेज का फायदा उठाओ। आज इस मैच में आपको फिर से Vision11 फिफ्टी थाउजेंड रुपीज का गिवअवे दे रहा है। देखो भाई पैसे नहीं होना अलग बात है, लेकिन अगर आपके फोन में Vision11 ऐप है तब भी आप पैसे कमा सकते हो। तो अगर आपने अभी तक Vision11 ऐप को डाउनलोड नहीं किया तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाओ, कमेंट सेक्शन में जाओ, Vision11 का भी लिंक दे रखा है, जाओ डाउनलोड करो। डाउनलोड करने पर आपको 500 का फ्री बोनस मिलेगा, पहले डिपॉजिट पर आपको 100% कैश बोनस मिलेगा और टीम बनाकर फ्री गिवअवे तो ज्वाइन कर सकते हो।
और फ्री गिव के साथ साथ भाई जितने भी स्मॉल लीग खेलने वाले हैं, जितने भी हाई इन्वेस्टर्स हैं, टोटल Vision11 पे खेल रहे हैं, क्योंकि यहां पर एंट्री फीस बहुत कम है। अभी देखो हेड टू हेड के लिए ये सिर्फ बावन सौ रुपए ले रहे हैं, जिसके लिए दूसरी एप्लीकेशन Dream11 जैसी सत्तावन सौ पचास रुपए लेती है। एक ही लीग ज्वाइन करने पर आपका साढ़े पांच सौ का प्रॉफिट हो जाता है। और बाकी विनिंग करना तो यहाँ पे आसान है ही, तो इसलिए सारे स्मॉल लीग खेलने वाले इधर आए हुए हैं, तो आप भी आओ, डाउनलोड करो, साइन अप करो, खेलना स्टार्ट करो और प्रॉफिट कमाना स्टार्ट करो। तो गाइस अब बात कर लेते हैं मैच के बारे में। आज कहां पे मैच खेला जाएगा, पिच कैसी होगी, कितना स्कोर बनेगा, कितने विकेट गिरेंगे, किसको विकेट मिलेंगे, सब कुछ डिस्कस कर लेते हैं। तो मैच होगा आपके चेन्नई में, जहां का वेदर क्लियर होगा। पिच की बात करूं तो यहाँ की पिच एक डिसेंट पिच है, एक सौ सत्तर एक सौ अस्सी के आसपास स्कोर बन सकता है। और जो विकेट गिरते हैं उसमें मैक्सिमम जो योगदान होता है स्पिनर्स का होता है। यहाँ पर स्पिनर्स को अच्छी खासी हेल्प मिल जाती है। मैं आपको आगे दिखा भी देता हूँ मैं पिछले मैचेस, ताकि आपको थोड़ा सा आसानी हो जाए पिच को समझने में। लास्ट के दो मैच यहाँ पर इंटरनेशनल खेले गए, एक सौ चौहत्तर का एवरेज स्कोर रहा है और आईपीएल में यहाँ पर एवरेज स्कोर एक सौ उनसठ का रहा है। आप देखो एक सौ बाईस मैचों में एक सौ बाईस मैचों में सैंतालीस बार तो एक सौ पचास से ज्यादा भी नहीं बन पाए। तो इसीलिए मैं कह रहा हूं कि ये न्यूट्रल टाइप की पिच है जहां पर बहुत ज्यादा स्कोर नहीं बनता है और स्पिनर्स यहां पर टर्न करा के विकेट ले लेते हैं। अब लास्ट मैच आप देख लो, लास्ट मैच जो खेला गया हाई स्कोरिंग मैच रहा था, सीएसके की तरफ से दो सौ सत्रह बनाए और लखनऊ की टीम ने दो सौ पांच बनाए, मतलब अच्छा स्कोर था और दो सौ के प्लस दोनों टीमें पहुंच गई। और इसमें आप विकेट देखो किसको क्या मिला है, आपके पेसर्स को देखो छह विकेट मिले, ठीक है, और इसके अलावा आपके स्पिनर्स को कितने मिले हैं, नौ विकेट। आप फर्क देख लो स्पिन वर्सेस पेस में, आ रहा समझ में। और उसके पहले मैच हुआ था, ये वाला मैच हाई स्कोरिंग था। बाकी इसके अलावा आप देखो दो हज़ार इक्कीस में मैच हुआ था, इसमें दिल्ली की टीम ने एक सौ उनसठ बनाए थे, हैदराबाद की टीम ये सुपर ओवर मैच जीती थी। इस मैच में भी आप देख लो पांच विकेट पेसर्स को मिले और चार विकेट स्पिनर्स को मिले, तो यहां भी स्पिनर्स लगभग बराबर है। अब इधर देखो आप, उसके पहले मैच हुआ था मुंबई की टीम ने एक सौ इकतीस, आ गया ना नीचे एक सौ इकतीस बनाए और पंजाब की टीम ने एक सौ बत्तीस बना के चेज कर लिया। इस मैच में देखो पेसर्स को तीन मिले और स्पिनर्स को चार मिले, तो यहां पर भी स्पिनर्स आ गए। उसके पहले एक और मैच खेला गया, इस मैच में आप देखो पंजाब की टीम ने एक सौ बीस बनाए, फिर से लो स्कोरिंग मैच, और हैदराबाद की टीम ने इस मैच को चेज कर लिया। तो आप देख रहे हो इस सीजन में पहला मैच जो हुआ है वो हाई स्कोरिंग रहा है, बाकी उसके पहले मैच यहाँ पे लो स्कोरिंग रहे थे। आज कैसा होगा, कितना स्कोर बनेगा, फाइनल पिच रिपोर्ट जब आएगी तो मैं आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा कल की तरह। तो इसीलिए टेलीग्राम ज्वाइन करना जरूरी है, क्योंकि यहां पर मैं फाइनल पिच रिपोर्ट नहीं बता सकता, फाइनल पिच रिपोर्ट तो आपको टेलीग्राम पर ही पता चलनी है। तो ये हो गई पिछले कुछ मैचेस जो यहाँ पर खेले गए, थोड़ा सा आपको समझने में आसानी होगी होगी कैसी पिच है, कैसा नेचर है पिच का। तो स्पिनर्स हमने अच्छे खासे जो है, जैसे अश्विन हो गया, चहल हो गया और आपके जडेजा हो गए, इनको टीम में रख लेना है। अब गाइस बात करें हम जो मैचेस पिछले चार हुए उनमें पेसर्स को कितने मिले, स्पिनर्स को कितने मिले, तो पेसर्स को उन्नीस और स्पिनर्स को बीस, तो स्पिनर्स को एक विकेट ज्यादा मिला है, हालांकि पेसर्स को ज्यादा मिलते हैं। और जो पेसर्स को विकेट मिले ना उन्नीस, उसमें से पहली इनिंग में चौदह मिले, सेकंड इनिंग में सिर्फ पांच मिले। तो पहली इनिंग में ज्यादा विकेट मिलते हैं पेसर्स को, ये चीज भी आप याद रखिएगा। अब गाइस आगे हम बात कर लेते हैं आपसे इस वक्त दोनों ही टीमों की स्टैंडिंग्स पॉइंट्स टेबल में। देखो एक एक चीज को आप नोट करते जाना और ध्यान से समझते जाना।
अभी जो राजस्थान की टीम है वो सेकंड नंबर पर बनी हुई है पॉइंट टेबल में, और ये टीम पांचवें नंबर पर बनी हुई है। तो राजस्थान की टीम इस वक्त अच्छा खेल रही है, हालांकि चेन्नई की टीम ने भी अच्छे खासे मैच जीते हैं। अब गाइस आगे हम बात कर लेते हैं हेड टू हेड दोनों ही टीम्स के बारे में। पिछले जो चार मैच खेले गए ना भाई, ये मैच सीएसके ने जीता है, बाकी इसके अलावा तीन मैच राजस्थान की टीम ने जीते हैं। तो राजस्थान अच्छा कर रही है सीएसके के अगेंस्ट, और इसी वजह से आज राजस्थान एक बार फिर से फेवरेट हो सकती है। अब देखो ये ठीक है, राजस्थान ने तीन जीते, बाकी परफॉर्म कौन कर रहा है, यहां से आपकी टीम बननी स्टार्ट होती है। कौन प्लेयर है जो रेगुलर स्कोरिंग कर रहा है, जिससे रोहित शर्मा हमेशा दिल्ली के अगेंस्ट रन बनाते हैं तो कल भी बनाए, तो ऐसा इधर से कौन है? तो इधर देखिए आपके जायसवाल, भाई राजस्थान की तरफ से जायसवाल है ना, ये लगातार रन बनाता है चेन्नई के अगेंस्ट, दो मैच खेले दोनों में फिफ्टी बनाई है, ठीक है। और इसके अलावा आपका बटलर, बटलर यहाँ पे उनचास बना रहा है, यहाँ पे सत्तर बना रहा है, तो बटलर भी अच्छे खासे स्कोर कर लेता है चेन्नई के अगेंस्ट। तो ये दो बैट्समैन है जो हेड टू हेड में रन बनाते हैं। सैमसन, सैमसन इस मैच को छोड़ दो तो ये बंदा हमेशा फ्लॉप होता है चेन्नई के अगेंस्ट, हमेशा फ्लॉप होता है। आगे मैं आपको दिखाऊंगा। तो सैमसन को लेना है या नहीं लेना ये हम आगे डिसाइड करेंगे, ठीक है। और उसके अलावा अगर हम बात करें आपके अश्विन की, तो अश्विन का परफॉर्मेंस ठीक ठाक होता है, रन भी बना लेते हैं, विकेट भी निकाल लेते हैं, और इस ग्राउंड पे अश्विन को बहुत एक्सपीरियंस है खेलने का, तो अश्विन आज इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। चहल ने भी लास्ट मैच में दो विकेट निकाले थे, चहल का परफॉर्मेंस भी ठीक ठाक होता है हेड टू हेड में। अब गाइस ये हो गई आपके राजस्थान के प्लेयर्स की बात। अब हम बात कर लेते हैं आपके चेन्नई के प्लेयर्स की। तो चेन्नई की तरफ से आपके जडेजा बत्तीस रन, जडेजा दो विकेट, जडेजा पैंतीस रन, तो जडेजा बैट या बॉल कहीं ना कहीं आपको पॉइंट देके जाएंगे। और सामने वाली टीम के पास सिर्फ दो लेफ्ट हैंडर्स है, सारे राइट हैंड बैट्समैन है, तो इसलिए जडेजा के लिए और आसानी हो जाएगी। अब गाइस उसके अलावा बात करें मोइन अली की, मोइन अली ने लास्ट मैच में तिरानवे बनाए थे इस टीम के अगेंस्ट, एक विकेट भी लिया था। उसके पहले इक्कीस बनाए थे, तो मोइन अली आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। उसके बाद कॉनवे और गायकवाड़, गायकवाड़ ने ज्यादा मैच खेले नहीं है, एक मैच में इन्होंने सेंचुरी मारी हुई है इसी राजस्थान के अगेंस्ट, ठीक है। बाकी आपके जो प्लेयर है सेंटनर हो गया या फिर और जो दूसरे प्लेयर है जैसे रायडू हो गया और मोइन अली ने देखो वहां पर तिरानवे बनाए, एक विकेट लिया, यहाँ पर इक्कीस बनाया और यहाँ पर तीन विकेट छब्बीस रन। तो मोइन अली बैट और बॉल दोनों तरह से चमकते हैं जब जब ये राजस्थान के अगेंस्ट खेलते हैं। तो ये कुछ प्लेयर हैं जो हेड टू हेड में परफॉर्मेंस कर लेते हैं पिछले चार मैचों से। बाकी आगे हम और डिटेल में बात करेंगे ताकि आपको और अच्छे समझ में आए। तो गाइस पूरा वीडियो देख लोगे आप तो आपकी टीम ऐसी बनेगी आप किसी को भी हरा सकते हो। अब आगे हम बात कर लेते हैं मैच प्रेडिक्शन के बारे में। कल मैंने आपको बोला था कि मुंबई की टीम जीतेगी तो मुंबई जीती। आज कौन सी टीम जीतेगी ये भी हम देख लेते हैं। मेरे हिसाब से आज चेन्नई की टीम को फेवरेट होना चाहिए, मैं चेन्नई के साथ जाऊंगा। बाकी आपको क्या लगता है आप भी अपना ओपिनियन दे सकते हो। और भाई ओपिनियन फ्री में मत दो, पैसे लो ओपिनियन को। कहां से लोगे पैसे? प्रोबो। प्रोबो कहता है कि भाई आप हमारे पास आओ, अपना ओपिनियन दो, अगर आपका ओपिनियन सही हुआ तो आपको पैसे मिलेंगे। हाँ, अगर आपने प्रोबो डाउनलोड नहीं किया तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कमेंट सेक्शन में लिंक है, जाकर प्रोबो डाउनलोड करो और डाउनलोड करके वहां पर आपको इस मैच से रिलेटेड क्वेश्चंस दिखेंगे, जैसे कि क्या चेन्नई आज का मैच जीत सकता है, अगर आपको लग रहा है यस तो आप यस कर दो, नहीं लग रहा है तो नो कर दो। जो भी आपका ओपिनियन होगा सही हुआ तो आपको पैसे मिलने वाले हैं। इस तरीके से और भी क्वेश्चंस आपको यहाँ पे दिखेंगे। क्या चेन्नई पहले छह ओवर में दो या दो से ज्यादा विकेट निकाल लेगा राजस्थान के? मेरे को तो लग रहा है कि यार शायद नहीं निकाल पाएगा पहले छह ओवर में दो विकेट, तो मैं नो करूंगा। बाकी आपको क्या लगता है आप भी अपना ओपिनियन दे सकते हो। इस तरीके से और क्वेश्चंस आपको यहाँ पर मिलेंगे। जॉस बटलर क्या आज हाफ सेंचुरी बना पाएगा? मेरे को लग रहा है हाफ सेंचुरी अगर पिच अच्छी हुई तो बना लेगा, तो मैं यहाँ पर यस के साथ जाऊंगा क्योंकि ये बंदा कंसिस्टेंट है, हमेशा रन बनाता है। उसके बाद दीपक चहर है, क्या दीपक चहर एक या उससे ज्यादा विकेट ले पाएंगे अपने पहले दो ओवर में? मेरे को लग रहा है दीपक चहर खेलेगा ही नहीं, तो ये क्वेश्चन तो ऐसे इनवैलिड हो जाता है। अगर खेलेगा तो पहले दो ओवर में एक विकेट तो ले ही लेगा, तो मैं इसके यस जाऊंगा, है ना। मेरे को लग नहीं रहा कि वो खेलेगा। अब गाइस आगे बात कर लेते हैं हम आपके फ्री गिव क्वेश्चन के बारे में। आपको पता है मैं आपसे वीडियो में तो सिंपल सिंपल क्वेश्चन पूछता हूं, अगर आपका आंसर सही हुआ तो आपको फ्री में फिफ्टी थाउजेंड रुपीज तक मिल सकते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है कि इस मैच में सबसे ज्यादा रन कौन बनाएगा और सबसे ज्यादा विकेट कौन निकालेगा। बहुत सिंपल है ना, आंसर कर दो, बट अभी नहीं, पहले दूसरा क्वेश्चन सुन लेना जो आगे आएगा। दोनों क्वेश्चंस के आपने एक ही कमेंट में आंसर करने हैं हैशटैग यूज करते हुए। अगर आपका आंसर सही हुआ तो आपको फ्री में पचास हजार रुपए तक मिल सकते हैं। अब आगे हम बात कर लेते हैं आपसे प्लेइंग इलेवन के बारे में। तो भाई सबसे पहले राजस्थान की प्लेइंग इलेवन देखेंगे। यहां से आप वीडियो को बहुत ध्यान से देखना स्टार्ट करना, कुछ भी आप काम कर रहे हो तो साइड में रख दो, मेरी बातें सुनना स्टार्ट कर दो, पूरा देखना है, ठीक है। तो जायसवाल और आप बटलर ओपनिंग करेंगे, उसके बाद संजू सैमसन है, फिर आपके रियान पराग है, हेटमायर है, ध्रुव जुरेल है, उसके बाद जैसन होल्डर है, रविचंद्रन अश्विन है, संदीप शर्मा है, ट्रेंट बोल्ट, चहल और आपके मुरुगन अश्विन। ये इंपैक्ट प्लेयर आज हो सकते हैं, मुरुगन अश्विन, ये ग्यारह प्लेयर है, ठीक है। अब गाइस इन ग्यारह में लास्ट मैच में आउट हुए थे कौन? आपके देवदत्त पडिक्कल को बाहर किया गया था, तो मेरे को लग रहा है कि शायद देवदत्त पडिक्कल वापस आ सकते हैं, बट चांसेस थोड़े से कम है क्योंकि ध्रुव जुरेल ने एक मैच अच्छा खेला हुआ है, तो अगर आएंगे तो जुरेल की जगह पर ही आएंगे। बट देखते हैं जब प्लेइंग इलेवन में चेंज होगा हम टेलीग्राम पे देख लेंगे कि लेना नहीं लेना। बाकी फिलहाल ये प्लेइंग इलेवन होगी। अब गाइस इस प्लेइंग इलेवन में सबसे पहले हम देख लेते हैं कि इनके चार चार ओवर कौन कौन से बॉलर डालने वाले हैं, क्योंकि ये सब जरूरी होता है। तो मेरे हिसाब से ट्रेंट बोल्ट के चार जाएंगे, चहल के चार जाएंगे इस पिच पे, और अश्विन के भी इस पिच पे चार जाने वाले हैं। बाकी संदीप शर्मा के ओवर कट सकते हैं, अब एक ओवर कटता है या दो कटते हैं वो डिपेंड करेगा आपके मैच की सिचुएशन के ऊपर। जैसन होल्डर, जैसन होल्डर तीन से चार ओवर बॉलिंग कराएंगे, और मैं तो कहूंगा यार आज जैसन होल्डर को ड्रॉप कर दो, अगर पिच स्पिन का फेवर करती है तो आप आज एडम जंपा को खिला लो, ठीक है। देखते हैं टीम क्या करेगी। बाकी जैसन होल्डर अगर खेलेंगे तो डेथ में बॉलिंग कराएंगे और आपके एक से दो, तीन से चार ओवर करा सकते हैं। तो ये इनके बॉलर्स हैं। और जो इंपैक्ट प्लेयर होगा जैसे अश्विन है, अगर स्पिनर्स को ज्यादा हेल्प होगी तो ये भी तीन चार ओवर बॉलिंग करा सकता है। अब गाइस इसमें हम देख लेते हैं कि हमारी टीम में कौन कौन से प्लेयर होंगे। तो मैं जायसवाल के साथ जाऊंगा, मैं बटलर के साथ जाऊंगा, मैं सैमसन को नहीं लूंगा। क्यों नहीं लूंगा आगे आपको दिखाऊंगा।
ऐसे तुक्के पे नहीं ले रहा, लॉजिकली मैं इसको पिक नहीं कर रहा। हालांकि ये नहीं कह रहा कि भाई मैं नहीं लूंगा तो ये रन नहीं बनाएगा, चांसेस है कि रन नहीं बनाएगा, तो उसी चांसेस के बेस पे नहीं ले रहा हूं क्योंकि इसके साथ ऐसा ही होता है। उसके बाद मैं रियान पराग पे रिस्क नहीं लूंगा क्योंकि बंदा मैक्सिमम टाइप फ्लॉप होता है। हेटमायर को मैं टीम में लूंगा। उसके बाद मैं जैसन होल्डर के बारे में अभी सोच नहीं रहा, अभी फिलहाल मैंने उनको लिया नहीं है क्योंकि बैटिंग में कुछ कर नहीं रहा, बॉलिंग ठीक है इसकी। मैं अश्विन को ले रहा हूं क्योंकि स्पिन फ्रेंडली पिच हुई तो ये आपको बॉलिंग में अच्छे खासे पॉइंट देके जा सकता है। उसके बाद मैं लूंगा यहाँ पे ट्रेंट बोल्ट को, ट्रेंट बोल्ट का रिकॉर्ड काफी अच्छा है और चहल को मैं लूंगा, चहल से भी मुझे स्पिन में उम्मीद है कि ये कुछ खास कर सकता है। तो ये हो गई आपके हमारे प्लेयर जो मैंने राजस्थान की तरफ से लिए हुए हैं। अब इस टीम में एक चीज और देख लीजिए, इस टीम में दो ही लेफ्टी है फिलहाल, बाकी सारे राइट हैंड बैट्समैन हैं। तो मोइन अली इन दो लेफ्टीज के अगेंस्ट बॉलिंग करा सकते हैं और उसके अलावा जडेजा को आज अच्छा खासा मौका मिलेगा विकेट लेने का, और आज आपके सेंटनर भी विकेट ले सकते हैं अगर खेलते हैं तो। तो ये हो गई आपके राजस्थान के प्लेयर्स की बात। अब मैं क्यों किसको ले रहा हूं ये हम देख लेते हैं, क्यों किसको ड्रॉप कर रहा हूं ये हम देख लेते हैं। तो भाई बटलर, जायसवाल लास्ट की तीन इनिंग गजब रही है और इस टीम के अगेंस्ट पिछले दो मैचों में हाफ सेंचुरीज मारी है। हालांकि इस ग्राउंड पे बड़ी इनिंग नहीं आई है, बाकी टीम में लेना तो बनता है, ठीक है। बटलर बटलर का देखो पिछले तीन इनिंग काफी अच्छी है और इस टीम के अगेंस्ट पिछले पांच में से तीन इनिंग में अच्छे खासे स्कोर किए, तो इनको भी लेना बनता है। इस ग्राउंड पे एक मैच खेला उसमें उन्नीस बनाए, तो देख लेना, लेना है नहीं लेना, कैप्टन वाइस कैप्टन करना है नहीं करना, बाकी टीम में तो इनको रखना ही रखना है। इस टीम के अगेंस्ट इनका एवरेज भी आप देख सकते हो तिरपन का है, काफी अच्छा है। अब गाइस सैमसन का देख लो, क्यों मैं इनको आज ड्रॉप करने के बारे में सोच रहा हूं। लास्ट की दो इनिंग अच्छी है आईपीएल में, लास्ट मैच में जीरो आउट हो गए थे, उसके पहले अच्छा खेले हैं। सीएसके के अगेंस्ट एक मैच में चौहत्तर बनाए, बाकी फ्लॉप। और इनका एवरेज देखो चौदह मैचों में सिर्फ सोलह का एवरेज है सीएसके के अगेंस्ट, सिर्फ सोलह का चौदह मैचों में। अब देखो भाई वेन्यू, इस ग्राउंड पे, इस ग्राउंड पे सिर्फ चौदह का एवरेज है, आठ मैचों में एक सौ चार रन ही सिर्फ बंदा बना पाया है। क्या परफॉर्म कर रहा है यार ये आठ मैचों में एक सौ चार रन। मैंने कह रहा कि ये फ्लॉप होगा, बट हाई चांस है कि फ्लॉप हो सकता है, इसलिए मैं ड्रॉप कर रहा हूं। हाँ, अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे तो ग्रैंड लीग में ऐसे ही प्लेयर पर रिस्क लिया जाता है जिसके चांस होते हैं फ्लॉप होने के, लेकिन कभी कभी बल्ला चल भी जाता है, तो उसी आप कभी कभी के ऊपर ग्रैंड लीग में ऐसे प्लेयर्स को ट्राई करते हो। अब गाइस आगे हम बात कर लेते हैं आपसे मिडिल ऑर्डर के बारे में। तो रियान पराग, रियान पराग बहुत ज्यादा फ्लॉप हुआ है, हेड टू हेड में ग्यारह का एवरेज है और पिछले तीन मैचों में कुछ खास किया नहीं है। पहली बार इस ग्राउंड पे खेलेंगे तो मेरे को नहीं लगता कि ये बहुत अच्छा परफॉर्म कर पाएगा। स्मॉल लीग में तो बनता ही नहीं है, ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। हेटमायर पिछले तीन मैचों में लगातार परफॉर्म कर रहा है और इस टीम के अगेंस्ट दो अच्छी इनिंग्स खेली हुई है, बहुत अच्छा नहीं है। इस ग्राउंड पे भी लगभग फ्लॉप ही है, चार मैचों में तेरह का एवरेज है, तो आप चाहो तो ले सकते हो, चाहो तो ड्रॉप कर सकते हो। मैं इनको ले रहा हूं क्योंकि हिटिंग कर लेते हैं, अगर पंद्रह बॉल भी खेल ली तो पंद्रह बॉल में आपको इतने पॉइंट दे जाएंगे कि आपको वसूल हो जाएगा, तो इसलिए मैं इनको ले रहा हूं। बाकी आप चाहो तो इनकी जगह पर ले सकते हो संजू सैमसन को। ध्रुव जुरैल, इनसे ज्यादा उम्मीदें है नहीं क्योंकि थोड़ा डाउन आते हैं, इनके पास अपॉर्चुनिटी कम होती है और उतना एक्सपीरियंस नहीं है। अब उसके बाद आप देखिए आपके जेसन होल्डर, जेसन होल्डर पिछले तीन मैचों में तीन विकेट ले चुके हैं, रन अभी तक बनाए नहीं है।
हेड टू हेड में देखो एक मैच खेला उसमें तीन विकेट लिए हैं, काफी अच्छा परफॉर्मेंस है हेड टू हेड में एक मैच में। उस बाद आप वेन्यू पे देखो, वेन्यू पे तीन मैचों में जीरो विकेट और लास्ट मैच में तीन विकेट, काफी अच्छा है एक मैच में, लेकिन ठीक है, तो इसकी वजह से आप इनको ले सकते हो। अगर पिच जो है ज्यादा स्पिन फ्रेंडली नहीं हुई तो मैं जेसन होल्डर को ले लूंगा। जो भी मेरा फाइनल डिसीजन होगा मैं आपको टेलीग्राम पर टॉस का टाइम बता दूंगा, तो इसलिए टेलीग्राम ज्वाइन करना बहुत जरूरी है। अश्विन का आप देख लो, पिछले तीन मैच काफी अच्छे गए इस सीजन में, और इसके अलावा आप देखोगे इस टीम के अगेंस्ट पिछले पांच मैचों में इनको तीन विकेट मिले हैं और ओवरऑल इनको नौ मैचों में नौ विकेट मिले हेड टू हेड में। और इस ग्राउंड पर आप देख सकते हो क्या गजब परफॉर्मेंस करते हैं, पिछले पांच मैचों में ऑलरेडी सात विकेट ले चुके हैं। तो अश्विन से मुझे खास उम्मीद है, इसलिए मैं अश्विन के साथ जाऊंगा आज। संदीप शर्मा है, संदीप शर्मा थोड़े से कम विकेट निकालते हैं, आप देख लो तेरह मैचों में ग्यारह विकेट लिया और इस ग्राउंड पर तीन मैचों में सिर्फ एक ही विकेट मिला है, तो संदीप शर्मा को मैं इसलिए पिक नहीं कर रहा, आप चाहो तो थोड़ा अलग जाने के लिए पिक कर सकते हो। ट्रेंट बोल्ट है, ट्रेंट बोल्ट का आप देखिए इस सीजन काफी अच्छा जा रहा है, तीन मैचों में पांच विकेट ले चुके हैं और हेड टू हेड देखो भाई बंदे का एक विकेट, दो विकेट, एक विकेट, चार विकेट, एक विकेट, लगातार विकेट निकाले। ग्राउंड पे देखो दो मैच अगर छोड़ दो तो तीन विकेट, दो विकेट, एक विकेट, काफी अच्छा ट्रेंट बोल्ट परफॉर्मेंस कर लेते हैं इस टीम के against. Left arm fast medium और लेफ्ट आर्म फास्ट मीडियम थोड़ा सा परेशान करते हैं इंडियन प्लेयर्स को। उसके बाद चहल है, चहल का आप देख लीजिए इस सीजन कितना अच्छा जा रहा है और इसके पहले चेन्नई के अगेंस्ट हर मैच में विकेट लिया है, हर मैच में पंद्रह मैचों में सोलह विकेट ले चुके हैं, तो चहल भी एक इंपॉर्टेंट प्लेयर होंगे। अब गाइस ये हो गई आपके राजस्थान की प्लेइंग इलेवन की बात। अब बाकी जो इनका स्क्वाड है इसमें से कुछ प्लेयर या तो इंपैक्ट के तौर पे आ सकते हैं या फिर प्लेइंग इलेवन में डायरेक्ट आ सकते हैं, उनको हम देख लेते हैं। देवदत्त पडिक्कल खेल सकते हैं और देवदत्त पडिक्कल का एवरेज जो है हेड टू हेड में बत्तीस का है, ठीक है। अगर खेलते हैं तो आप सैमसन को ना लेकर के देवदत्त को ट्राई कर सकते हो। इस ग्राउंड पे हालांकि दो मैचों में छत्तीस ही बनाए हैं। अब्दुल बासित है, उसके बाद मुरुगन अश्विन है, मुरुगन अश्विन का परफॉर्मेंस कुछ खास रहा नहीं है रिसेंट में और इस टीम के अगेंस्ट सिर्फ दो ही विकेट निकाले पांच मैचों में, तो ये चीज है, मुरुगन अश्विन को लेना थोड़ा सा रिस्की होएगा। कुलदीप सेन है और केसी करियप्पा है और फेरेरा है, इनमें से शायद कोई खेलेगा नहीं। फिर आते हैं आपके यहाँ पर के एम आसिफ, ध्रुव जुरैल, ध्रुव जुरैल तो खेल ही रहे, उबैद मैक्के ये शायद ना खेल पाए और उसके बाद कुणाल है ये भी शायद ना खेल पाए, जॉय रूट है, जॉय रूट भी ना खेल पाए, लेकिन अगर खेलते हैं तो जॉय रूट का लास्ट परफॉर्मेंस काफी अच्छा रहा था जो उन्होंने दुबई टी ट्वेंटी लीग खेली थी, लगातार दो मैचों में अस्सी प्लस बनाए थे। अब उसके बाद आप देखिए आपके नवदीप सैनी है और आकाश है, फिर कुलदीप यादव है, एडम जंपा है। एडम जंपा को आप देखिए लेग स्पिनर है, स्पिन अच्छी कराते हैं, आप सबको पता है। लास्ट के मैच जो इन्होंने दुबई में खेले दो विकेट, एक विकेट, तीन विकेट, तीन विकेट, लगातार विकेट निकाले। तो अगर टीम इसको ट्राई करना चाहेगी जेसन होल्डर की जगह पर तो ट्राई कर सकते हो और काफी अच्छा परफॉर्मेंस भी है। अगर ज्यादा स्पिन फ्रेंडली पिच होगी तो मैं कहूंगा कि इनको ट्राई करके ही देख लो। इस टीम के अगेंस्ट भी दो तीन मैचों में पांच विकेट ऑलरेडी ले चुके हैं। तो ये हो गई आपके राजस्थान की टीम की बात। एक एक चीज मैंने आपको क्लियरली समझाई है डिटेल में, इतना डिटेल में आपको कोई नहीं समझा सकता इतने अच्छे तरीके से, इसलिए बोलता हूं भाई सब्सक्राइब करके रखो, रोजाना वीडियो देखो, पैसा कमाओ और टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना फाइनल टीम के लिए, ठीक है। डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन में लिंक है। अब गाइस बात कर लेते हैं चेन्नई की टीम न्यूज। सबसे पहले तो आपको बता दूं पथिराना तीक्षणा दोनों आ गए हैं, स्क्वाड के साथ जुड़ चुके हैं और अगर प्लेइंग इलेवन में जगह मिलेगी तो खेलेंगे।
उसके बाद आपके बैन स्टॉक्स नहीं खेलेंगे एक हफ्ता तक। दीपक चहर है, दीपक चहर की भी न्यूज ये आ रही है कि इनको भी कम खिलाया जाएगा, हो सकता है ड्रॉप कर दिए जाए, हो सकता है खेल लें, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है। अगर खेलते हैं तो फिर हम टेलीग्राम पे डिस्कस करेंगे कि इनको लेना है या नहीं लेना है। बाकी फिलहाल हम प्लेइंग इलेवन देख लेते हैं। तो प्लेइंग इलेवन आप इनकी देखिए, आपके डी कॉनवे गायकवाड़ ओपनिंग करेंगे, उसके बाद मोइन अली है, फिर अजिंक्य रहाणे। अजिंक्य रहाणे मोइन अली से ऊपर आ सकते हैं बैटिंग करने के लिए। शिवम दुबे है, उसके बाद रविंद्र जडेजा है, एम एस धोनी है और ड्वेन प्रिटोरियस है। फिर आते हैं आपके सेंटनर और तुषार देशपांडे और आपके राज्यवर्धन। एक चीज इसमें याद रखना, अब चूंकि थीक्षाना आ गए हैं, हालांकि सैंटनर भी अच्छा कर रहे हैं, तो सैंटनर की जगह पर ये एक मिस्ट्री स्पिनर के लिए थीक्षाना के साथ जा सकते हैं और थीक्षाना खेलते हैं तो उनका टीम में लेना बनता ही बनता है, ठीक है। तो ये हो गई आपकी प्लेइंग इलेवन। अब इनका जो इंपैक्ट प्लेयर होगा वो रायडू होगा, रायडू बैटिंग करेगा और तुषार देशपांडे बॉलिंग करेगा, तो ये आप सबको पता ही है। अब गाइस इसमें हम बात कर लेते हैं कि मैक्सिमम ओवर कौन कौन से बॉलर डालने वाले हैं जिनको हमने टीम में रख ले रखना है या रख सकते हैं। तो इस पर आपके तुषार पांडे अच्छी फॉर्म में चार डालने वाले हैं, उसके बाद आपके जडेजा पूरे चार डालेंगे और फिर आते हैं आपके Santner left arm off break bowler है, तो इनके भी तीन से चार ओवर जाने चाहिए। फिर हैंगरेकर है, हैंगरेकर इनका नाम मेरे से प्रोनाउंस नहीं होता, तो ये भी दो से चार ओवर बॉलिंग करा सकते हैं। अब गाइस बाकी जो बच्चे बॉल रहे हैं उसमें आपके मोइन अली हैं और आपके शिवम दुबे हैं या ड्वेन प्रिटोरियस है। ड्वेन प्रिटोरियस डेथ में बॉलिंग कराएंगे अगर खेलेंगे तो, और उसके बाद मोइन अली जब जब लेफ्टीज आएंगे अगर स्पिन को ज्यादा हेल्प होगी तो ये तीन से चार ओवर बॉलिंग करा देंगे, इसलिए वाइस कैप्टन के लिए अच्छी चॉइस होंगे, इवन आप कैप्टन भी बना सकते हो। तो ये हो गई आपकी बात प्लेइंग इलेवन की। अब गाइस इसमें डेथ में आपके ड्वेन प्रिटोरियस और तुषार देशपांडे कराने वाले हैं। अब इसमें आप देख लीजिए कौन कौन से प्लेयर है जिनको हमने टीम में रखना है। मैं जाऊंगा कॉनवे के साथ में, मैं जाऊंगा आपके गायकवाड़ के साथ में, मैं मोइन अली के साथ में जाऊंगा। अजिंक्य रहाणे को आज मैं नहीं लूंगा, क्यों नहीं लूंगा आपको आगे दिखा देता हूं। अभी आप थोड़ा सा वेट करो, पूरा वीडियो देखो, आपको सब समझ में आ जाएगा। शिवम दुबे इनको भी मैं आज नहीं लूंगा, आप चाहो तो ले सकते हो। जडेजा इनको टीम में रखूंगा। ड्वेन प्रिटोरियस इनके बारे में सोच रहा हूं, अगर टीम पहले बॉलिंग कराएगी तो ले लूंगा, पहले बैटिंग करेगी तो फिर नहीं लूंगा, ठीक है। उसके बाद आपके तुषार देशपांडे हैं, तुषार देशपांडे को मैं लूंगा और हो सकता है तुषार देशपांडे को ना लेकर के मैं ड्वेन प्रिटोरियस को ले लूं, क्यों आपको आगे दिखा देता हूं। सेंटनर और यहां पर आपके राज्यवर्धन, इनमें से किसी एक को आप ले सकते हो, थोड़ा सा रिस्की होगा लेकिन आपके लिए थोड़ा अलग प्लेयर हो जाएगा, डिफरेंशियल प्लेयर हो जाएगा। तो गाइज ये आप देख लिया। अब गाइज इसमें हम देख लेते हैं कि कितने प्लेयर लेफ्टीज है, कितने राइट हैंड है। तो ओपनर में आप देखोगे एक लेफ्टी है, फिर आपका मोइन अली लेफ्टी है, फिर आपका शिवम दुबे लेफ्टी है, फिर आपका जडेजा लेफ्टी है। तो सिर्फ दो राइट हैंड बैट्समैन है टॉप ऑर्डर में, बाकी सारे के सारे लेफ्टी हैं। तो उधर से मुरुगन अश्विन आज अच्छे खासे इंपैक्ट प्लेयर आपके लिए हो सकते हैं, ट्रंप प्लेयर आज आपके लिए हो सकते हैं, ठीक है। अब गाइस इस टीम में आप देखिए उधर सारे राइट हैंड बैट्समैन है दो को छोड़ करके, तो इधर इनके जो लेफ्ट आर्म ऑफ ब्रेक है उसमें जडेजा आते हैं, ये आपके लिए इंपैक्ट प्लेयर होंगे आज, और सेंटनर है, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर होंगे, तो इनको आपने टीम में रखना है या फिर इनमें से किसी एक को रखना है। तो ये हो गई आपकी चेन्नई की प्लेइंग इलेवन की बात। अब गाइस हम देख लेते हैं कि मैं क्यों किस प्लेयर को ले रहा हूं, क्यों किसको ड्रॉप कर रहा हूं।
उसके पीछे का लॉजिक क्या है तो आप देख लीजिए। आपके गायकवाड़ रिसेंट फॉर्म, क्या गजब फॉर्म चल रही है, चालीस सत्तावन बयानवे। इस टीम के अगेंस्ट ऑलरेडी एक सेंचुरी मार चुके हैं, हालांकि लगातार फिर तीन मैच में फ्लॉप भी हुए हैं, ठीक है, बट अभी फॉर्म अच्छा है, ऑलरेडी इस टीम के अगेंस्ट एक मैच में अच्छा खेल चुके हैं, तो इस उम्मीद पे इनको टीम में रखना पड़ेगा। फिर आपके डी कॉनवे, डी कॉनवे ने एक मैच अच्छा खेला है, बाकी उसके अलावा इस ग्राउंड पे इन्होंने एक यही मैच खेला है, हेड टू हेड में एक मैच खेला है, तो ज्यादा आप इनसे उस चीज की बेस पे ये डिसाइड नहीं कर सकते इनको ड्रॉप करना है या लेना है। तो अच्छे प्लेयर है, मैं थोड़ा कंफ्यूज हूँ कि मुझे डी कॉनवे को लेना है या होल्डर को लेना है या फिर बॉलिंग में एक एक्स्ट्रा बॉलर लेना है। इस प्लेयर को लेकर मैं कंफ्यूज हूँ अभी भी, ठीक है। कंफ्यूजन दूर होगी टेलीग्राम पे टॉस के टाइम पे। उसके बाद मोइन अली है, मोइन अली का रिसेंट फॉर्म काफी अच्छा है, पिछले मैच में चार विकेट लिए थे, और जो चार विकेट लिए थे ना वो इसी ग्राउंड पे लिए थे लास्ट मैच में, क्योंकि स्पिनर्स को यहाँ पे हेल्प मिल जाती है। हेड टू हेड में आप देखो लास्ट मैच में 93 रन एक विकेट, उसके पहले 21 रन, उसके पहले 26 रन तीन विकेट, तो बहुत अच्छा इन्होंने ऑलराउंडर परफॉर्मेंस किया हुआ है ऑलरेडी राजस्थान के अगेंस्ट, तो आपके लिए एक इंपॉर्टेंट प्लेयर होंगे। कैप्टन वाइस कैप्टन तो आप, आप कर सकते हो। अजिंक्य रहाणे है, मैं क्यों इनको नहीं ले रहा हूं ये आप देख लीजिए। लास्ट मैच में इकसठ बनाए, बहुत धुआंधार इनिंग खेली, बट इस टीम के अगेंस्ट तीन मैचों में सिर्फ तेरह रन बना पाए, चार का एवरेज है हेड टू हेड। और उसके बाद आप ग्राउंड देख लीजिए, ग्राउंड पे इन्होंने पांच मैचों में सिर्फ अट्ठावन रन बनाए, ग्यारह का एवरेज है। तो ये बंदा दोनों तरीके से फ्लॉप है। हालांकि अब पिछले मैच में अच्छा किया है, कॉन्फिडेंस होगा तो कर सकता है, बट उस उम्मीद पे मैं इतना बड़ा रिस्क नहीं लूंगा, आप चाहो तो ले सकते हो, ठीक है। उसके बाद शिवम दुबे है, शिवम दुबे हर मैच में पच्चीस तीस बना देता है, तो देख लेना अगर लगता है कि ये ऊपर बैटिंग करेगा और पिच थोड़ी बैटिंग फ्रेंडली हुई लास्ट मैच की तरह तो पिक कर लेंगे, अदरवाइज एक एक्स्ट्रा बॉलर ले लेंगे। फिर आते हैं आपके रविंद्र जडेजा। रविंद्र जडेजा का आप देख लीजिए, ये तो भाई लगातार या तो विकेट निकालता है तो रन बनाता है। लास्ट मैच में बत्तीस बनाए थे इस टीम के अगेंस्ट, उसके पहले दो विकेट लिए थे, उसके पहले फिर पैंतीस बनाए थे, फिर उसके पहले दो विकेट लिए थे। तो बैट या बॉल कहीं ना कहीं आपको जडेजा पॉइंट देगा जाता है। जब जब ये राजस्थान के अगेंस्ट खेलता है तो इंपॉर्टेंट प्लेयर होगा, लेफ्ट आर्म ब्रेक बॉलर, सामने सारे के सारे राइट हैंड बैट्समैन है। फिर आते हैं आपके धोनी, इनको अपॉर्चुनिटी कम मिलती है, नीचे बैटिंग के लिए आते हैं, तो इसलिए इनको स्मॉल लीग में जगह नहीं बनती है। आपके डिविन प्रिटोरियस है, प्रिटोरियस लास्ट में जीरो विकेट मिला, हालांकि बहुत अच्छे डेथ के बॉलर हैं। इस टीम के अगेंस्ट ऑलरेडी एक मैच में दो विकेट ले चुके हैं, तो मैं इसलिए कंफ्यूज हूं कि मुझे डी कॉनवे को लेना है, डिविन प्रिटोरियस को लेना है, जैसन होल्डर को लेना है। जो भी मेरा फाइनल डिसीजन होगा मैं आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा। सैंडर है, सैंडर लास्ट मैच में दो विकेट, उसके पहले एक विकेट, और इस टीम के अगेंस्ट इन्होंने देखोगे तीन मैचों में सिर्फ दो विकेट लिए और इस ग्राउंड पे हालांकि लास्ट के दो मैचों में तीन विकेट लिए, तो ये आपके लिए एक इंपॉर्टेंट प्लेयर हो सकते हैं। बाकी अब इतने सारे प्लेयर में किसी ना किसी को ड्रॉप करना होगा, तो मैं फिलहाल सैंडर को ड्रॉप करने के साथ टीम बना रहा हूं। बाकी अगर ज्यादा हेल्प हुई स्पिनर्स को तो फिर शायद ले भी लूं तुषार पांडे को ड्रॉप करके। फिलहाल मैंने तुषार देशपांडे को लिया हुआ है, पिछले तीन मैचों में पांच विकेट उन्होंने लिए, हालांकि पहली बार खेलेंगे हेड टू हेड, और इस ग्राउंड पे इन्होंने ऑलरेडी एक मैच में दो विकेट लिए हुए हैं। अब आते हैं आपके राजवर्धन, तो इन्होंने दो मैचों में तीन विकेट लिए हैं, उसके पहले अच्छा कर रहे थे सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में, तो तुषार देशपांडे को मैं क्यों ले रहा हूं आपको बता दूं, राज्यवर्धन एक तो उतना ज्यादा कॉन्फिडेंस नहीं है, तुषार देशपांडे अच्छा किया पिछले तीन मैचों में, ऑलरेडी अच्छा कर रहे थे सईद मुश्ताक अली ट्रॉफी में, तो इसलिए मैं तुषार देशपांडे के साथ जा रहा हूं। और ये डेथ में भी कराते हैं। तो ये हो गई मेरी चेन्नई की प्लेइंग इलेवन की बात, एक एक प्लेयर का मैंने आपको डिटेल में समझाया है। अब बात कर लेता हूं स्क्वाड की, जिनमें से कुछ और प्लेयर हैं जो खेल सकते हैं, तो उनको अगर खेलते हैं तो लेना या नहीं लेना ये हम देख लेते हैं। अंबाती रायडू बैटिंग करते हैं, अच्छी कर रहे हैं, अभी तक नोट आउट जा रहे हैं, बट अपॉर्चुनिटी थोड़ी कम मिल रही है। अगर पहले बैटिंग करते हैं, ओवर बैटिंग करने के लिए आते हैं तो आप ले सकते हो, और ये डिसाइड होगा टॉस के टाइम पे। बेन स्टोक्स आज खेलेंगे नहीं, दीपक चहर है, दीपक चहर खेले भी तो क्या करें, पिछले तीन मैचों में जीरो विकेट मिला इनको। इनको विकेट तभी मिलता है जब स्टार्टिंग में पिच में मूवमेंट होता है, जब बॉल स्विंग करती है। अगर बॉल स्विंग नहीं करेगी स्टार्टिंग के छह ओवर में तो इनको विकेट नहीं मिलेगा फिर, ठीक है। तो ये पिच रिपोर्ट देख के डिसाइड करेंगे कि इनको लेना नहीं लेना है। तीक्षणा आप देख लीजिए, तीक्षणा का परफॉर्मेंस काफी अच्छा रहता है साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी लीग में। अगर इनको खिलाया आपके सैंटनर की जगह पर तो इनको टीम में ले लेना। राइट आर्म ऑफ ब्रेक बॉलर, हालांकि सामने लेफ्टी सिर्फ दो ही है। और उसके बाद पतिराना है, पतिराना शायद खेलेंगे नहीं, तुषार देशपांडे अच्छा कर रहे हैं, और सिमरजीत सिंह है, ड्वेन प्रिटोरियस है, ड्वेन प्रिटोरियस के मैंने आपको बता ही दिया है। अब गाइस आपके निशांत है, श्रीशांत मगाला लास्ट मैच में खेले थे, बट अब चूंकि मोइन अली आ गए इनको बाहर जाना पड़ेगा। और प्रशांत सोलंकी खेलेंगे नहीं, और उसके बाद वरना है, अजय मंडल है, शेख राशिद है और शुभांशु सेनापति है, इनमें से कोई नहीं खेलेगा। अब गाइस आगे हम बात कर लेते हैं प्लेयर बैटल के बारे में। देखो मैंने आपको पिच का बताया, ग्राउंड का बताया कैसा होगा, हेड टू हेड बताया, फिर प्लेइंग इलेवन बताया, फिर हर एक प्लेयर का बताया क्यों लेना है क्यों नहीं लेना है, सब कुछ मैंने एक्सप्लेन कर दिया। तो ये होता है वीडियो देखने का फायदा। अब आपको कंफ्यूजन नहीं रहेगी टीम बनाने में। थोड़ी और चीजें बची है वो भी हम डिस्कस कर लेते हैं। तो गाइस आप हेड टू हेड यहाँ पर प्लेयर बैटल देखो, इसमें कुछ आपको बैटल्स दिखेंगी जो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। जैसा कि आपके मोइन अली होल्डर, हालांकि बैटिंग कब करते हैं बट फिर भी होल्डर मोइन अली को ये ये बॉलर है, मोइन अली को होल्डर बयालीस उन्नीस बॉल में चार बार आउट कर चुके हैं, उन्नीस बॉल में चार बार आउट। तो अगर मोइन अली बैटिंग के लिए आते हैं तो होल्डर से इनको बचे के रहना पड़ेगा। और इसी के साथ साथ आप देखोगे आपके जो अश्विन है, अजिंक्य रहाणे भाई, इनको ये छत्तीस बॉल में चार बार आउट कर चुके हैं। तो ये दो इंपॉर्टेंट चीजें हैं, आप इनको नोटिस करके रखना। और इसके अलावा आप देखोगे तो आपके जो चहल है, चहल भी रहाणे को उनतालीस बॉल में तीन बार आउट कर चुके हैं। और बाकी जो है, बाकी इसमें आप देखोगे आपके बोल्ट है, बोल्ट भी रहाणे को छत्तीस बॉल में तीन बार आउट कर चुके हैं। तो रहाणे के पीछे इतने सारे बॉलर्स पड़े हुए हैं, तो इस चीज को आप माइंड में रखना। बाकी और जो है बहुत लंबी लिस्ट है, आप स्क्रीनशॉट ले लो, आप देख लेना, मैं हर एक को एक्सप्लेन नहीं कर सकता क्योंकि बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा। अब गाइस आगे हम बात कर लेते हैं आपसे, इधर भी कुछ है, ये चेन्नई के बॉलर से, ये आपके राजस्थान के प्लेयर है। इसमें आप देखोगे आपको कुछ खास दिखेगा नहीं। सैंटनर सैमसन को नहीं चलने देते, सात बॉल में इन्होंने दो बार आउट किया है, सिर्फ एक रन सैमसन बना पाए अभी सैंटनर का आगे, वो भी सात बॉल में। तो ये चीज को याद रखिएगा। तो ये कोई प्लेयर बैटल। अब गाइस हम फाइनल अपनी इस वक्त की टीम देख लेते हैं। हालांकि ये डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको टॉस के बाद पिच रिपोर्ट देखने के बाद ही टेलीग्राम पे मिलेगी। तो इसलिए जिसने टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया, डिस्क्रिप्शन में कमेंट सेक्शन में लिंक है, जाकर ज्वाइन कर लेना, या फिर आप डायरेक्ट टेलीग्राम पर भी सर्च कर सकते हो। तो यहाँ पर जो मेरी टीम है वो हम देखेंगे, लेकिन उसके पहले आपका सेकंड गिव क्वेश्चन आ गया है। तो आज यहाँ पर इस मैच में जॉस बटलर Vision11 पे कितने पॉइंट देंगे? पहला क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा, दूसरा क्वेश्चन ये हो गया। अब आप कमेंट सेक्शन में जाओ, जाकर के ये हैशटैग यूज करते हुए दोनों क्वेश्चंस का आंसर दे दो, प्रिडिक्शन कर दो, ओपिनियन दे दो। अगर आपको ओपिनियन सही हुआ तो आपको फ्री में पचास हजार रुपए तक मिल सकते हैं। जल्दी जाओ कमेंट सेक्शन में जाकर आंसर दो। अब मेरी टीम देख लो जो इस वक्त मैंने Vision11 पे बनाई हुई है। इसमें विकेट कीपर मैंने बटलर और आपके कॉनवे को लिया हुआ है। कॉनवे को लेकर अभी तक मैं कंफ्यूज हूं, इनको लूं, प्रीटोरियस को लूं या होल्डर को लूं, ठीक है। बैटिंग में मैंने ऋतुराज गायकवाड़, हेटमायर और जायसवाल को लिया हुआ है। मैंने फिलहाल सैमसन को ड्रॉप किया है, आप चाहो तो सैमसन को ले सकते हो हेटमायर की जगह पर। अब चूंकि यार मन नहीं कर रहा, जब परफॉर्मेंस ही नहीं करता तो क्यों लूं, इस वजह से मैंने ड्रॉप किया हुआ है। अगर आपको लेना है तो आप ले सकते हो। हेटमायर का परफॉर्मेंस भी इस ग्राउंड पर थोड़ा सा लो ही रहा है। उसके बाद ऑलराउंडर में मोइन अली को लिया हुआ है, जडेजा को लिया हुआ है, अश्विन को आज मैं ले रहा हूँ। अश्विन को मैंने अभी तक नहीं लिया आईपीएल में, बट आज ले रहा हूँ क्योंकि आज मेरे को उम्मीद है बंदा परफॉर्म करके देगा। इसमें बॉलर्स में मैंने चहल को लिया है, बॉल्ट को लिया है और तुषार देशपांडे को लिया है। आप तुषार देशपांडे की जगह पर चाहो तो चाहो तो यहाँ पर ले सकते हो सेंटनर वगैरह को, या फिर ऑलराउंडर प्रिटोरियस वगैरह को ले सकते हो। तो ये टीम है। अभी इसमें चेंजेस होने, चेंजेस जो भी होंगे टॉस के बाद मैं आपको टेलीग्राम पर बता दूंगा। तो इसलिए जिसने अभी तक टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया है, जाओ डिस्क्रिप्शन में कमेंट सेक्शन में लिंक से जाकर टेलीग्राम ज्वाइन कर लो। Fantasy Cricket Guru टेलीग्राम है, आप टेलीग्राम पर भी सर्च कर सकते हो। दस लाख सत्तर हजार से ज्यादा सब्सक्राइबर वाला चैनल मिलेगा। जाओ भाई डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन में जाकर ज्वाइन कर लो। नहीं ज्वाइन हो रहा लिंक से तो टेलीग्राम पे सर्च कर लो। तो मिलते हैं टेलीग्राम पर, बेस्ट ऑफ लक।